हाँ जी, ध्यान देना बोर्ड पे, आ, नोटिंग कर लेंगे अभी, पहले हम समझ लेते हैं। आपका होलसेलर का क्या क्या देखा फीचर, होलसेलर का सर्विस प्रोवाइड टू आपका retailer, service provide to manufacturer और सोसाइटी। यहाँ पे क्या है हमारा retail trade and service. Retail trade मतलब जो आपका मैंने जैसे चेन बताया आपको, रिटेल ट्रेड सर्विस क्या होता है, सबसे पहले लेवल पे जो होता है मैन्युफैक्चरर, इसके बाद आता है होलसेलर, फिर आता है आपका रिटेलर और लास्ट वन कस्टमर। तो अब हम ये देखेंगे कि जो ये हमारा रिटेलर है वो कौन होता है, रिटेलर कौन होता है हमारा, ये देखेंगे। इसके बाद क्या देखेंगे कि रिटेलर का इससे क्या कनेक्शन और इससे क्या कनेक्शन, इन दोनों का किस तरीके से ये हेल्प करेगा, क्योंकि रिटेलर ना मैन्युफैक्चरर तक नहीं पहुंच पाता जनरली देखा जाए तो, क्योंकि मैन्युफैक्चरर तक कौन पहुंचता है, होलसेलर, ठीक। तो इसका इससे कोई रिलेशन नहीं है, ये नॉर्मली दो लोगों से कनेक्टेड है, एक तो होलसेलर से, एक कस्टमर, सोसाइटी से भी हो सकता है, तो कस्टमर सोसाइटी एक ही थिंग हम मान के चलेंगे। तो रिटेलर पता है कौन होता है, जो कि परचेज करता है होलसेलर से और सोल्ड करता है कस्टमर को, यही होगा रिटेलर, जो परचेज करेगा और सोल्ड करेगा कंज्यूमर या कस्टमर को। तो ये परचेज करेगा आपका कहां से, फ्रॉम होलसेलर, और सोल्ड करेगा कंज्यूमर बोल लो या कस्टमर बोल लो, ठीक है ना। तो जो ऐसा एक्टिविटी करता है उसको हम क्या कहते हैं, रिटेलर। रिटेलर सब, हम इसको हिंदी में फुटकर व्यापारी या लास्ट जो चेन पे होता है हम वो बोलेंगे, ठीक है ना, कि हमारा रिटेलर क्या है। अब इसके फीचर की हम बात करें, फीचर की बात करें कि रिटेलर कौन होता है, इसके फीचर में, फीचर में ही deal number of thing goods, मतलब रिटेलर पे आप जाओगे, एक सामने नॉर्मल दुकान पे जाओ तो उसके पास आपको सारी, बहुत सारे प्रोडक्ट मिलेंगे, एन नंबर ऑफ प्रोडक्ट, बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं उसके पास। अगर आप किसी परचून की दुकान पे जाओ तो उसी दुकान पे दाल, चावल, चीनी, शैम्पू, सर्फ, ऑयल सब कुछ मिल रहा है आपको, टॉफी, बिस्किट, सारी चीजें प्रोवाइड कर रहा है। तो रिटेलर सामान बेचता तो है लेकिन एक दो क्वांटिटी नहीं बेचता, बहुत सारा। लेकिन होलसेलर दाल का था तो सिर्फ दाल ही बेच रहा है वो, अगर ऑयल का है तो सिर्फ ऑयल ही बेच रहा है वो, वो पर्टिकुलर एक गुड्स, क्योंकि रिटेलर एक होलसेलर से कनेक्ट नहीं होता, बहुत सारे होलसेलर से कनेक्ट होता है और वहाँ से गुड्स को लाके अपने दुकान में इकट्ठा करता है कस्टमर के डिमांड के ऊपर और कस्टमर को धीरे-धीरे बेचता है। तो पहला फीचर ही deal number of thing, number of thing का मैनी नंबर ऑफ थिंग भी लिख सकते हो आप, बहुत सारे आपके गुड्स, थिंग का मतलब यहाँ पे सामान से है। इसके बाद परचेज लेस क्वांटिटी, ज्यादा नहीं खरीदता, दो पीस, पाँच पीस, वन डजन, दो डजन आपका इस तरीके से खरीदता है वो, जैसे जैसे डिमांड आता है उस तरीके से ये खरीदता है। सेल गुड्स टू कंज्यूमर, ये सीधा सामान कंज्यूमर को ही बेचेगा। इसके बाद कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई सामान खरीद रहा है फिर उसके आगे बेचे, इसके आगे कोई चेन ही नहीं बचता हमारा। इसके बाद आगे he has personal relationship with customer या कंज्यूमर, ये दोनों आपस में इंटरेक्ट रहते हैं कस्टमर से, तो इनका एक पर्सनल रिलेशनशिप होता है। फीचर में मैं पहले बताऊँ तो रिटेलर क्या करता है, नंबर ऑफ थिंग्स बेचता है, दूसरा क्वांटिटी कम खरीदता है, तीसरा रिलेशनशिप किसके साथ रहता है, डायरेक्टली कस्टमर या कंज्यूमर के साथ। कैपिटल इनको कम चाहिए होता है कंपेयर टू होलसेलर, कैपिटल तो चाहिए होता है लेकिन होलसेलर की तुलना में कम चाहिए होता है। He has personal relationship with consumer. इसके बाद आगे है ही सेल गुड्स टू कंज्यूमर के बाद he has pay more attention to condition his shop, मतलब जो रिटेलर होता है अपने दुकान के सजावट पे, अपने दुकान के कंडीशन पे ज्यादा ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि ग्राहक दुकान में जब आता है तो वो चारों तरफ जरूर देखता है कि भाई दुकान साफ सुथरा है, दुकान किस तरीके से बनाया गया है, ये सारी चीजें तो देखेगा। लेकिन रिटेलर होलसेलर के पास जाके नहीं देखेगा, वो तो बोलेगा भाई माल दे दो, वो तो लाइन लगा के माल लेते हैं वहाँ पे। तो ये क्या है, he has pay more attention, ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है टू कंडीशन हिज शॉप, साफ सफाई का ज्यादा ध्यान और डेकोरेशन वगैरह का इसको ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। Purchase on cash and credit, कहता है कि ये परचेज, अ, परचेज की जगह पे हम सेल भी लिख देते हैं, परचेज और स्लैश में कर देता हूँ सेल। जो ये गुड्स को बेचता है और परचेज करता है, परचेज उधार भी कर लेता है ये, और उधार नगद भी खरीद लेता है ये, और बेचता उधार भी है और बेचता नगद भी है, तो दोनों काम करता है। आपने देखा होगा कई बार आपके घर में से जो राशन वगैरह आता है उधार आता होगा तो उधार है, आप कहीं अनजाने दुकान से खरीदते हो तो नगद लेना पड़ता है आपको, ठीक है। तो कई बार इस तरीके का सिचुएशन आ जाता है। तो फीचर क्या है, सबसे पहला फीचर क्या है, बहुत सारे क्वांटिटी यानी नंबर ऑफ थिंग्स होते हैं वहाँ पे। नंबर दो, कैपिटल कितना चाहिए, लेस कैपिटल चाहिए। नंबर तीन, कस्टमर से डायरेक्ट रिलेशन होता है। नंबर चार, दुकान की कंडीशन पे अटेंशन ज्यादा पे करना पड़ता है। नंबर पाँच, सामान किसको बेचेगा, सीधा कस्टमर को बेचेगा, ठीक है। तो इस तरीके से साथ परचेज उधार और नगद करेगा और लेस कैपिटल रिक्वायर्ड होगा, परचेज लेस क्वांटिटी होगा। तो ये हमारे कुछ फीचर्स हैं। तो फीचर समझ में आया आपको? कुछ कुछ फीचर तो आपके, हम डिफरेंस की मैं बात करूं अब रिटेलर में, देखो फीचर से ही मैं डिफरेंस बना दूंगा। होलसेलर को क्वांटिटी के बेस पे बताओ ज्यादा, और रिटेलर अब कैपिटल के बेस पे बताओ। अब रिलेशनशिप रिटेलर का कस्टमर से, होलसेलर का मैन्युफैक्चरर से, ठीक है। रिटेलर अपने दुकान के कंडीशन पे ध्यान देगा और होलसेलर दे भी सकता है और नहीं भी दे सकता, उसके ऊपर डिपेंड। रिटेलर अपने दुकान में नंबर ऑफ थिंग्स रखेगा, होलसेलर एक स्पेशल गुड्स रखेगा। देखो डिफरेंस अगर फीचर समझ में आता है तो डिफरेंस बन रहा है हमारा। इसके बाद आगे क्या कह सकते हैं, पर कैपिटल का मैंने बता दिया, परचेज का बता दिया। होलसेलर जो है सामान बेचता रिटेलर को है और रिटेलर बेचता है। तो अभी हम डिफरेंस भी देख लेंगे। डिफरेंस अगर आपको फीचर समझ में आ रहा है ना तो डिफरेंस में तो कुछ रहता ही नहीं, तो इजीली कर सकते हो आप, ठीक है ना। तो अभी हमने देखा फीचर दोनों का और दोनों का थोड़े बहुत डिफरेंसेस मैंने डिस्कस किया। इसके बाद मैं पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस कर लूंगा। अब भाई ये रिटेलर कैसे सर्विस देता है होलसेलर को और कैसे सर्विस देता है किसको, रिटेलर को, हम उसकी जानकारी लेंगे। क्या क्या देता है सर्विस किस तरीके से। तो देखो सबसे पहले ये होलसेलर को provide information about customer. Wholesaler को ये कस्टमर के बारे में बताता है कि भाई आजकल कस्टमर ये प्रोडक्ट को तो नहीं ले रहा भाई। तो होलसेलर किससे बात करता है, बोलता है भाई ये प्रोडक्ट नहीं बिकेगा बंद कर दो ये वाला काम, तो नहीं तो आप नुकसान में ही जाओगे। तो ये क्या कर रहा है, प्रोवाइड इंफॉर्मेशन अबाउट, यानी कस्टमर से डायरेक्ट रिलेशन है इसलिए इसकी इंफॉर्मेशन इसके पास है और दैट्स वाई ये प्रोवाइड किसको कर पा रहा है, होलसेलर को। Second point to create demand, ये डिमांड भी क्रिएट करता है। कस्टमर को बोलता है अरे ले जाओ देखो टेस्ट करके अच्छा होगा, नया प्रोडक्ट आया। होलसेलर तो इसको नहीं बोल सकता कि भाई एक बार यूज करके देखो, ये तो बस बोलेगा अपने दुकान में रखो। लेकिन जो रिटेलर होता है वो कस्टमर को जबरदस्ती भी कई बार माल दे देता है। क्यों दे देता है भाई? क्योंकि उसका रिलेशन कस्टमर के साथ होता है और कस्टमर ना ना करते हुए भी ले जाता है। और कई बार कई दुकानदार तो इतने तेज होते हैं रिटेलर, वो कस्टमर से बात ही करते हैं। आप जाओगे, आपने पूछा कि ये कैसे है, तो वो पहले ही बोल दिया कितने दूं, बीस दे दूं मैं। आप भी वहां पे टेंशन हो जाओगे, लेने तो एक आया था लेकिन वो तो बीस बोल रहा है। तो आप भी फिर डर के बोलोगे बीस का क्या काम है, एक दो में हो जाएगा, दो तीन दे दो। आप लेने एक गए थे लेकिन दो तीन खरीद के लिए आए, ठीक है ना। वो आपको इस तरीके से, आपके इंटेंशनली इस तरीके से आपके साथ बात करता है कि आपको लगे कि भाई ये मेरे बारे में क्या सोच रहा है, तो आपको मजबूरन खरीदना पड़ता है। तो डिमांड क्रिएट कर रहा है वो, ठीक है ना। तो प्रोवाइड टू क्रिएट डिमांड कर रहा है रिटेलर। इसके बाद प्रोवाइड फाइनेंशियल हेल्प, होलसेलर की हेल्प कैसे कहता है, ये पैसे प्रोवाइड करता है, एडवांस पैसे, भाई मेरा ये माल आए तो पहले मेरा, जैसे कि एमआई का फोन था, जो होलसेलर था ना भाई, रिटेलर दुकान पहले ही पैसे दे के आए, भाई मेरा माल आना चाहिए पहले, क्योंकि डिमांड में ज्यादा चल रहा था वो, तो कहीं ना कहीं वो क्या फाइनेंशियल हेल्प भी करता है। लोकल एडवर्टीजमेंट तो यही करेगा, होलसेलर तो नहीं करेगा। लोकल एडवर्टीजमेंट जैसे कि मान लो कोई भी टी शर्ट है, कुछ भी हो जो कस्टमर तक पहुंचाना है फैक्ट्री को, तो यही बांटेगा, ये ले जाओ भाई, इस तरीके से। वो बात अलग है, सबसे पहले खुद रख लेता है, जब इसका रखने का मन नहीं होता तो बाकी कस्टमर को क्या करता है, ये देता रहता है वो। इसके बाद हेल्प इन डिस्ट्रीब्यूशन, सामान को बांटने का काम करता है ये, अलग-अलग जगह तक, घर घर तक, डोर टू डोर पहुंचा देता है ये। तो ये किसका, होलसेलर डिस्ट्रीब्यूट करेगा तो दिक्कत है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन कौन कर रहा है, रिटेलर। किसके बिहाफ पे, होलसेलर के तरीके से, एक तरीके से। लास्ट है no need to meet customer, wholesaler को कस्टमर से मिलने की जरूरत ही नहीं है, अपना दिमाग नहीं उसको कस्टमर के सामने यूज करना, बात ही नहीं करेगा, कौन बात कर रहा है, यानी इसका काम ये कर रहा है। तो ये सर्विस छह हमने लिख दी है यहाँ पे। पहला सर्विस हम इंफॉर्मेशन देते हैं, दूसरा क्रिएट डिमांड, तीसरा।